Hi girls, so finally it is time to say you all goodbye. I am going to miss you all, each and every one of you a lot. Today I am sharing some finest moments spent with you all. Hope you like it. आज कुछ अलग बात करते हैं. जिन्देकी की किताब में महु के किस से याद करते हैं. याद है वो पहला दिन जब हमें एकॉमोडेशन का चार्ज मिला था, कूलर, पानी, बर्तन, छोटा किचन, लॉन्डरी के लिए हमने हकेसी को कितना करिप किया था. धीरे धीरे सारे ओड्स को इवन आउट करते हुए, हमने अपनी शॉपिंग का खाता खोला. याद है हमारा पहला लेडीज गाइडिन्स कैपसियूल, जिसमें हम सब पहली बार मिले थे. इतना कुछ ग्यान लेकर भी दूसरे कैपसूल से हम डर रहे थे. आज चाय वाली गौसिप नाइट्स को याद करते हैं, जिन्दकी की किताब में महों के किस्से याद करते हैं. नमरता का हर संडे सौट इंडियन बनाना, और तन्नु का चटपटी पाउभाजी खिलाना, अकानशा के साथ खंटो वाक पड़ जाना, और रित्तू के स्वीर से छोटु बेबी को जल्डी सुलाना, अनिशा के किस्सों को मजे से सुनना, और शालनी का स्वीर सा जेस्टर देना आज शुरूती की बनाई रील्स को याद करते हैं जिन्दगी की किताब में महु के किस्से याद करते हैं याद है वो शिवानी के मासुम एक्सप्रेशिन्स और स्वाती के मज़ेदार क्वेश्चिन्स किरन के मैरिज की भूत वाली स्टूरी और नेहा के बड़ा खाना खाने की खुशी आज अमन के घर खाए छोले कुल्चे को याद करते हैं जिन्दगी की किताब में महु के किस्से याद करते हैं याद है वो सैंडी की स्वीट सी स्माइल और मयूरी की नशीली आखे वो चेतना का सम्ट्यूस मील खिलाना और हर चाइबाती के बाद फोटो खिचाना आज वो फंडोर वाले दिन को याद करते हैं जिन्दगी की किताब में महु के किस्से याद करते हैं वो रात को ग्यारा बजे पार्क में मिलना और वो देर रात तक तृत एन देर खेलना वो पूल पार्टी की मस्ती और गर्ल्स आउटिंग के प्लैन बनाना बढ़्शा लेक में पिकनिक और डीजे नाइट में खूब पार्टी करना आज उन सारे पलो को जो हमने साथ बिताए उसे याद करते हैं जिन्दगी के किताब में महु के किस्से को याद करते हैं करते हैं